श्रोताओं नमस्कार। पिछले कई दिनों से आकाशवाणी का क्षेत्रीय समाचार एकांश जम्मू देश में लाए गए तीन नए आपराधिक कानूनों के बारे में अपने श्रोताओं को जागरूक करने के लिए हर सोमवार और बुधवार को विशेष कार्यक्रमों का आयोजन कर रहा है, जिनमें कानून के माहिर हमें इनके अलग अलग पहलुओं से रूबरू करवा रहे हैं। आज हम जिस विषय पर बातचीत करने जा रहे हैं वो है नए आपराधिक कानूनों से भारतीय न्याय व्यवस्था में बदलाव, और इसके लिए हमने जहमत दी है जनाब सुनील सेठी साहब को, जो कि एक जाने माने सीनियर एडवोकेट हैं। सर, आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है।
नमस्कार जी।
सर, आज़ादी के कोई छियासठ सड़सठ वर्ष के बाद पहली बार ऐसा बदलाव किया गया, आप इसे किस तरह से देखते हैं?
देखिए, भारतीय सब कॉन्टिनेंट में पहले जो न्याय का सिस्टम था, न्याय व्यवस्था थी, वो बिल्कुल अलग से थी। पहले जब यहाँ पे शासन हुआ मुस्लिम शासकों का, तो न्याय व्यवस्था जो है उसको चेंज किया गया और उसको मोर अरेबिक टाइप की जो फॉर्मेट में लाया गया, लेकिन मुगलों के दौर में।
जी। जी। जो मुगलों के दौर में।
लेकिन उसके बाद जब अंग्रेज़ यहाँ पे आए तो उन्होंने न्याय व्यवस्था को बिल्कुल ही बदल दिया।
जी।
अब न्याय व्यवस्था को बदलने के लिए उन्होंने लॉर्ड मैकॉले जो है उनको अपॉइंट किया था, जिन्होंने ये सारे पीनल कोड्स और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड और एविडेंस एक्ट जो है उसको बनाया था। उनकी मंशा ये थी कि भारतीयों को कंट्रोल कैसे करना है, भारतीयों के ऊपर राज कैसे करना है।
जी।
सो ये सारी न्यायिक व्यवस्था भी उसी तरह से बनाई गई कि लोगों को कंट्रोल किया जा सके न्याय के माध्यम से, और वो काफ़ी हद तक जो है वो सक्सेसफुल हुए। लेकिन दे क्रिएटेड टू क्लासेस, एक गवर्निंग क्लास होगी और एक governed class. We were ruled class.
ji. Yes.
अब आज़ादी के बाद लगातार इसके ऊपर सोच बनती जा रही थी कि हमको न्यायिक व्यवस्था भारतीय वातावरण की हमारी सोच के हिसाब से न्यायिक व्यवस्था जो है वो बनानी चाहिए। और साल 2020 में एक कमेटी का गठन हुआ जो डॉक्टर रणबीर सिंह उसको हेड करते थे। He was the convener of the committee, जो वाइस चांसलर हैं नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली के पहले।
जी।
उस कमेटी ने रिकमेंडेशन दी जिसके हिसाब से कानून की व्यवस्था को नए ढांचे को दोबारा खड़ा करने की बात की गई, रीस्ट्रक्चरिंग हुई और उसको भारतीय सोच के हिसाब से बनाने की कोशिश की गई।
रीस्ट्रक्चर सॉर्ट ऑफ।
पीनल कोड की ऐसी धाराएं जिसका कि इस्तेमाल जो है वो ठीक ढंग से नहीं हो रहा था, जो हमारी सोच के हिसाब से नहीं थी, उनको ड्रॉप किया गया और बदलते हुए वक्त के हिसाब से जो नई कानून व्यवस्था जिसकी ज़रूरत है उसको लाया गया। इसी तरह से जैसे अगर आप देखेंगे तो रिसेंट टाइम में फोरेंसिक साइंस जो है उसमें काफ़ी बड़ा जो है वो चेंजेस आई हैं। तो हमारी जो इन्वेस्टिगेशन है वो साइंटिफिक नहीं है, जो पहले प्रोवाइड करता था सीआरपीसी जिसको आप कहते हैं, वो साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन के बारे में जो है वो ज़्यादा नहीं थी, फोकस फोकस नहीं थी।
जी। उसकी तरफ तवज्जो नहीं है, मतलब उस पर विश्वास नहीं।
अब जो नया सिस्टम है उसमें फोकस जो है वो उसके ऊपर है कि साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए ताकि इन्वेस्टिगेशन में पारदर्शिता भी हो और लोगों को इस पे भरोसा भी हो कि जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है वो ठीक हो रही है।
दूसरा जो बड़ा बदलाव मुझे लगता है इसमें ये हुआ कि सारी की सारी प्रोसेस को टाइम बाउंड किया गया।
जी।
जैसे आज से पहले जो है वो टाइम बाउंड नहीं होता था। अब केस की ट्रायल चल रही है तो वो दस साल लग जाएंगे, आठ साल लग जाएंगे, तो जब तक वो इंसाफ मिलेगा इंसान को तब तक तो जो है बेइंसाफ़ी पहले ही हो चुकी होती है।
जी।
अब जो नया प्रावधान बना है नए कानून में, उसके हिसाब से टाइम बाउंड जो है वो प्रोसेस जो है वो रखी गई हैं कि ये डिसाइडेड है कि केस की सुनवाई होने के कितनी देर के अंदर फैसला आना है, किसी केस में कितने दिन में जो है वो मेडिकल रिपोर्ट आएगी। जैसे रेप के केस में सात दिन के अंदर जो है विक्टिम की मेडिकल रिपोर्ट आ जाएगी।
जी।
इसी तरह बाकी केसों में भी रिपोर्ट आने का भी टाइम फिक्स है, आर्गूमेंट्स चार्ज पे होने का भी टाइम फिक्स है, फैसला होने का टाइम भी फिक्स है। देखिए, बड़े ज़्यादा केसेस ऐसे होते थे कि जैसे नारकोटिक के केसेस हो गए, तो नारकोटिक के केसेस में बंदा तो अरेस्ट हो जाता था, लेकिन जो सामान है जो नारकोटिक पकड़ा गया उसको लेबोरेटरी में भेज देते थे एग्जामिनेशन होने के लिए, लेकिन चालान फाइल हो गया, एग्जामिनेशन की रिपोर्ट जो है लेबोरेटरी की रिपोर्ट आती थी एक साल दो साल के बाद भी, जब ट्रायल चल रही होती थी।
जी। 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 जी।
और ऐसे केस भी हमने देखे कि जिसमें लेबोरेटरी की रिपोर्ट ही आई कि जो पकड़ा गया था सामान वो तो नारकोटिक था ही नहीं। दो तीन साल तक आदमी को अपने बगैर रीजन के अंडर अरेस्ट रखा। That was a very alarming situation.
ये तो इसमें ना केवल पीड़ित का ध्यान रखा गया है, बल्कि अगर कोई आरोपी है तो उसके साथ भी कुछ गलत ना हो, इस चीज़ का भी ध्यान रखा गया है।
ये सारा इसलिए बिल्कुल इसके बारे में भी सोचा गया है।
सर, जैसे आपने कहा कि कुछ ऐसी चीज़ें थी जो रियलिटी के पास नहीं थी, जैसे एक मॉब लिंचिंग एक बड़ा मुद्दा है।
जी।
उसमें क्या होता था कि अक्सर जो कल्प्रिट्स होते हैं उनको आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकता था, उस आधार पर वो छूट जाते थे। लेकिन इस बार मॉब लिंचिंग को बहुत प्रोमिनेंटली इसमें मेंशन किया गया है कि मॉब लिंचिंग को एक अपराध माना गया है और कार्रवाई होगी।
देखिए, मैं इसमें दो चीज़ें आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा। जैसे सेडिशन के लॉज हैं, सेडिशन के लॉ को ड्रॉप किया गया है इसमें।
जी। जी।
राजद्रोह जो है वो डेमोक्रेसी में नहीं होता। डेमोक्रेसी में आपको लोगों को राइट देना पड़ता है कि गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज भी कर सकते हैं और उसको आप सेडिशन की कैटेगरी में नहीं ले।
जी, जी, जी।
सेडिशन इटसेल्फ इंडिकेट करती है कि एक रूलर है जिसके अगेंस्ट जो है, जैसे हाँ, जैसे हमारे प्रधानमंत्री कहते हैं कि वो प्रधान सेवक हैं, तो अब भावना सेवा की है, तो सेडिशन के लॉ को ड्रॉप किया गया।
कोई राजा है या शासक है। जी।
लेकिन इसके साथ जैसे मॉब लिंचिंग की घटनाएं बढ़ गई और हमारे पीनल कोड में जो है वो मॉब लिंचिंग की घटनाओं को इफेक्टिवली डील करने के लिए प्रावधान नहीं थे।
जी। जी।
तो जो अब नया पीनल कोड है जिसको कहेंगे हम अभी भारतीय न्याय संहिता, जो उसका नया नाम है, उसमें मॉब लिंचिंग की घटनाओं को डील करने के लिए प्रावधान रखा गया कि अगर कोई मॉब लिंचिंग होती है और मॉब का मतलब पांच या पांच से ज्यादा लोग, तो हर आदमी को उसकी सजा मिलेगी।
जी।
अब मॉब लिंचिंग में अगर सपोज बीस लोग हैं मॉब में, तीस लोग हैं, चालीस लोग हैं, मॉब लिंचिंग अगर होती है तो उसमें सिर्फ एक आदमी जो कर रहा है उसको सजा नहीं है, एवरीबॉडी इज रिस्पॉन्सिबल।
जी। जी।
सो नए प्रावधान जो है वो बनाना जरूरी भी था। बदलते हुए हालात में, बदलते हुए वक्त में सोच भी नई आई है। हम अपनी जड़ों के साथ भी जुड़े हैं, इसमें प्रावधान वो भी रखे हैं कि हम अपनी जड़ों के साथ जुड़े हैं वापस जाके, लेकिन उसके साथ मॉडर्न सोच भी है कि जो नए चैलेंजेस हैं उसको कैसे डील करना है।
जी।
जैसे इसमें शादी करने की बात है कि अगर कोई आदमी जो है वो शादी करता है अपनी आइडेंटिटी को बताए बगैर या गलत आइडेंटिटी बता के, और उसको हम फिर मानेंगे कि वो रेप की कैटेगरी में आ गया।
जी। जी। जी।
अगर आप अपनी आइडेंटिटी को ठीक डिस्क्लोज नहीं करते हो and you enter into marital relationship, that will be taken in the category of sexual offence. अब ये इसलिए भी जरूरी है, बड़े ज्यादा केसेस ऐसे आ गए कि जिसमें आदमी जो है वो अपनी आइडेंटिटी को जो है वो प्रॉपर बताते नहीं है, ठीक नहीं बताते हैं।
जी तो दैट मीन्स इंटेंशंस आपकी ठीक नहीं है।
उसके हाँ, वो अगर आप ठीक इंटेंशन से मैरिज नहीं करते हो, मैरिटल रिलेशनशिप में नहीं आते हो, even that will be an offence under the new provisions.
जी, तो इस तरह से ये कि न्याय देने की व्यवस्था है। और जैसा पहला कानून आईपीसी पहले होता था, भारतीय दंड संहिता, और उसका नाम बदल के बीएनएस रख दिया, भारतीय न्याय संहिता, यानी कि जो कानून है वो आपको न्याय दिलवाएगा, ना कि सजा उसका मकसद होना चाहिए।
न्याय संहिता, जी।
जी आ, सर, ये जो आईपीसी और सीआरपीसी में जो अलग अलग नए कानून ऐड किए गए हैं, और मैं पढ़ रहा था कि 358 जो धाराएं हैं वो हैं, जो कि आईपीसी में 511 धाराएं, तो ये धाराएं कम करने का मकसद, उससे क्या असर पड़ेगा, या अपराधों की कैटेगराइजेशन अलग अलग होगी या?
जी, उनको कम किए जैसे मैंने देखिए, उसमें दो तीन चीजें हुई हैं। एक तो जैसे आपको मैंने अर्ज किया कि जो जरूरी नहीं है उनको ड्रॉप किया गया है।
जी।
कुछ ऑफेंसेस जो जरूरी नहीं है या बदलते हुए वक्त के हिसाब से जिसको आप ऑफेंस की कैटेगरी में नहीं डालते हो उनको ड्रॉप किया गया है। कुछ ऐड भी हुए हैं, लेकिन रेशनलाइजेशन हुई है। रेशनलाइजेशन होने की वजह से जो है वो सेक्शंस कम हो गई हैं, लोगों को समझने में जो है वो आसानी हो जाएगी। लेकिन इसके साथ जैसे सीआरपीसी पहले थी, जिसका अभी भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता जिसका अभी नाम है, उसमें एक दो सेक्शन बड़ी है क्योंकि वो बदलते हुए वक्त, जैसे मैंने आपको कहा कि फोरेंसिक के बारे में जो है वो इसी तरह इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस जो है उसके ऊपर फोकस रखा गया है, सेकेंडरी एविडेंस जो है उसको लीड करना जो है अब वो आसान हो जाएगा।
जी,
इसी तरह के प्रावधान जो नए बने हैं उससे जो है वो न्याय व्यवस्था जो है एक सुचारू ढंग से भी चलेगी। और मैं ये समझता हूँ कि जैसे टाइम फिक्स किया गया है, उस टाइम फिक्स करने की वजह से जो है वो काफ़ी हालात जो है वो ठीक हो जाएंगे। जैसे अगर आप इसको भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता को देखेंगे तो इसमें जैसे रेप का कोई केस है तो उसमें एग्जामिनेशन की डेट जो है वो सात दिन है जजमेंट जो है वो तीस दिन में आनी चाहिए आर्गुमेंट्स कंप्लीट होने के बाद और इन्वेस्टिगेशन की प्रोग्रेस जो है वो विक्टिम को इन्फॉर्म करना है हमने नब्बे दिन के अंदर।
जी। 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 जी।
प्ली बार्गेनिंग की एप्लीकेशन जो है वो तीस दिन में आ सकती है from the date of framing of the charges. तो इस तरह के जो प्रावधान हुए हैं, इसी तरह के प्रावधान बाकी ऑफेंसेस में भी जो हुई हैं, तो उससे लोगों में एक विश्वास की भावना जागेगी कि न्याय जो है अब तेज़ी से मिलेगा और ठीक न्याय होगा।
जी।
और इन्वेस्टिगेशन जिसके ऊपर अक्सर सवाल उठाए जाते हैं कि इन्वेस्टिगेशन जो है वो नॉन साइंटिफिक होती है, पुलिस वाले जो है वो इन्वेस्टिगेशन ठीक नहीं करते, मुझे लगता है कि ये नई व्यवस्था में जो है उसकी एलिगेशंस का जो है स्कोप जो है वो काफ़ी कम हो जाएगा।
जी। माननीय गृह मंत्री अपने भाषण में कह रहे थे कि राजद्रोह जो होता है वो तभी लागू होगा जब राष्ट्र की अखंडता, संप्रभुता या एकता के खिलाफ हो। हालांकि सरकार के खिलाफ कुछ बोल देना वो राजद्रोह नहीं होता। और साथ ही साथ उन्होंने कहा था कि जो आतंकी गतिविधियां हैं उनके खिलाफ सख्त कानून लाए गए हैं और उसमें ये ख़ास तौर पर कहा गया है कि जो भी किसी भी प्रकार से आतंकवाद या देश के खिलाफ, अखंडता के खिलाफ, एकता के खिलाफ, उसके खिलाफ अगर ऐसा कुछ आता है उसको सख्ती के साथ निपटने के लिए आतंकवाद की कैटेगरी में उसको लाया जाएगा।
देखिए, भारतीय न्याय संहिता में जो बदलाव हुआ है उसमें सेक्शन 111 डील करती है टेररिज्म को।
जी।
और टेररिज्म को हम कैटेगराइज करते हैं कि जब भारत की यूनिटी, इंटीग्रिटी, सिक्योरिटी, सॉवरेनिटी इसके ऊपर थ्रेट है या कोई जो है वो टेरर फैलाने के लिए जो है वो एक्टिविटीज़ करता है, तो उसके लिए सख्त प्रावधान जो है वो नए कानून में है।
जी।
और मुझे लगता है कि ये सख्त प्रावधान जो बनाए हैं सेक्शन 111 भारतीय न्याय संहिता में, उससे काफ़ी मदद मिलेगी टेररिज्म के साथ लड़ने में।
जी।
इसी तरह से अगर हम इसको एक्सटेंड करके देखें तो जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है उसको जो डील करने के लिए स्पेशल प्रावधान इसमें रखे गए हैं, उससे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को डील करने में भी काफ़ी सक्षम जो है वो ताकतें बढ़ेंगी।
जी। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की अगर बात करें तो मैं चाहूँगा कि सुनने वालों को आप समझा सकें कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम्स के कौन सी कैटेगरी में आते हैं, कौन से अपराध होते हैं?
देखिए, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम जो है वो सेक्शन 109 भारतीय न्याय संहिता ने उसको डिफाइन किया है। उस ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में जैसे किडनैपिंग हो गई, एक्सटॉर्शन हो गया, जी, किडनैपिंग हो गई, एक्सटॉर्शन हो गया, कंट्रैक्ट किलिंग हो गई, या किसी क्रिमिनल गैंग का, क्रिमिनल सिंडिकेट का मेंबर होना और उसके लिए अपराध करना, ये सारे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की कैटेगरी में आ गए।
जी, मतलब प्लानिंग के साथ, प्लानिंग के साथ। जी। जी।
इनको पहले हमारे लिए कोई अलग से प्रावधान नहीं था। इंडियन पिनल कोड में ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के लिए कोई अलग से प्रावधान नहीं था। हम उनको वैसे ही डील कर सकते थे जैसे कि नॉर्मल ऑफेंस को करते हो।
जी।
लेकिन एक आम आदमी जो कि क्राइम करता है और एक ऐसा आदमी जो कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में है, जिसे किसी गैंग का मेंबर है और उसके चलते हुए क्राइम करता है, ये दोनों अलग से सिचुएशंस हैं।
जी।
किडनैपिंग एक आम आदमी के द्वारा करना और एक किडनैपिंग किसी गैंग के द्वारा करना जो है अलग सिचुएशन थी। पहले प्रावधान जो है उसको डील अलग से नहीं करते थे। अब जो नए प्रावधान है उसमें इसके लिए अलग से प्रोविजन है और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को सख्ती से डील करने की ज़रूरत थी। जो लगता है कि ये नया जो प्रावधान बने हैं भारतीय न्याय संहिता, उसमें काफ़ी हद तक इसको डील किया गया।
जी, सेठी साहब, फिलहाल हमारे इस कार्यक्रम का समय समाप्त हो रहा है। अपनी बातचीत का सिलसिला हम अगले कार्यक्रम के लिए जारी रखेंगे। तब तक के लिए अपने श्रोताओं से इजाजत चाहते हैं। नमस्कार।